नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर BA 3rd semester, हम देख रहे थे आधुनिक भारत का इतिहास जो कि आपके एग्जाम में आने वाला है। हमने पुर्तगालियों का पूरा पूरा खत्म कर दिया, पुर्तगाली का उदय कब हुआ, पुर्तगाली का पतन कब हुआ, इसके बारे में सब कुछ देखा। वास्को डी गामा ने 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे में क्या की थी, आप हो गए समुद्री मार्ग की खोज की थी भारत के, ये भी हमने देखा। कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में की थी, वो भी हमने देखा था। सब कुछ हमने देख लिया, ठीक है ना। और क्या लिया, पुर्तगालियों का पतन कैसे हुआ। पुर्तगालियों का पूरी प्रकार से पतन हमारे भारत में नहीं हुआ था, वो तो कब गए थे, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ, कब, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए थे उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ में। और बीस मई चौदह सौ, बीस मई उन्नीस सौ सतासी में क्या मिला था, बीस मई उन्नीस सौ सतासी में गोवा को पच्चीसवें राज्य का दर्जा दिया गया था। ये हमने सारा के सारा पहले देख लिया, हमने रिवाइज भी कर लिया थोड़ा सा, ठीक है ना। चलो अब क्या पढ़ेंगे, अब पुर्तगालियों के बाद कौन आएंगे, पुर्तगालियों के हमारे भारत में डच लोग यहां पर एंट्री करेंगे। तो इसके बारे में हम देखेंगे। सारी की सारी वीडियो अगर आप देख लोगे तो आप कोई भी कंपटीशन एग्जाम भी दे दोगे तब भी आप झंडा गाड़ के आओगे। अगर आप अभी से अच्छा पढ़ लोगे तो अगले जाकर आपको फायदा हो जाएगा। आप पढ़ क्यों रहे हो, गवर्नमेंट जॉब के लिए पढ़ रहे हो। अगर आप अभी से अच्छा नहीं पढ़ोगे तो अगले जाकर आपको दिक्कत देखने को मिलेंगी, फिर आपको वापस यही चीज पढ़ना पड़ेगी। जब आप समय बर्बाद कर ही रहे हो तो कुछ अच्छा किया जाए, ठीक है ना। चलो बढ़ते हैं, तो बात करते हैं भारत में डचों का आगमन की बात करेंगे। तो भारत में पुर्तगालियों के बाद कौन आते हैं आपको, पुर्तगालियों के बाद भारत में पुर्तगालियों के बाद कौन आते हैं, पुर्तगालियों के बाद होगी डचों की एंट्री हमारे भारत में। तो इनके बारे में देखते हैं, यहां पर स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहले से पढ़ते आ रहे हो तो हमारा लेक्चर, एक एक लेक्चर आपको समझ में आता होगा। तो बात करते हैं भारतीय व्यापार से जो समृद्धि या जो रुपया, जो पैसा पुर्तगालियों को प्राप्त हो रही थी, उसे पश्चिमी यूरोप, पश्चिमी यूरोप के जो लोग थे, पश्चिमी यूरोप ये कहां के थे, ये भी पश्चिमी यूरोप के ही थे। बाकी जो पश्चिमी यूरोप के देश बसते हैं, बाकी पश्चिमी यूरोप के अन्य देश जैसे इंग्लैंड हो गया, हॉलैंड हो गया, फ्रांस हो गया। हॉलैंड को नीदरलैंड कहते हैं, ध्यान रखना, हॉलैंड को नीदरलैंड भी कहते हैं। इंग्लैंड, हॉलैंड और बात करें फ्रांस, ईशिया और ईशिया की दृष्टि से देखते थे, क्योंकि भाई जो कौन था, जो आपको देखने मिला कौन, पोप। पोप नाम का जो था एक व्यक्ति, पोप नाम का एक व्यक्ति था, इसकी क्या थी, ये कह सकते हैं एक काफी बड़ा ओहदे का था व्यक्ति। तो सारा देश, सारा विश्व, सारा विश्व इसी की बातें मानता था। तो इसने पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड किया था, एक स्पेन को दे दी थी कि इधर का हिस्सा आप पकड़ोगे, और बात करते हैं जो इधर का हिस्सा है वो किसको, पुर्तगालियों के हाथ में रहेगा। तो भारत किसके साइड में आया था, पुर्तगालियों के साइड में आया था। तो यहां पर कोई भी और यूरोप, यूरोप देश जो था वो यहां पर एंट्री नहीं कर सकता था। तो ये पोप का आज्ञा का सभी लोग क्या करते थे, पालन करते थे। तो हमने पहले देख रखा है इसके बारे में, ठीक है ना। तो पोप की आज्ञा का पालन करते थे, इंग्लैंड हो गया, हॉलैंड हो गया, फ्रांस हो गया, इसलिए ये क्या करते थे, यहां पर कुछ भी नहीं कर, कर पाते थे। और ये सारे के सारे बहुत ही शक्तिशाली थे, ऐसा नहीं कि शक्तिशाली नहीं थे, ये बहुत शक्तिशाली थे पुर्तगालियों से, मगर फिर भी क्या करते थे, इस पोप का पालन करते थे।
अब पोप का पालन कब तक करेंगे, है ना, कब तक करेंगे? ये बंदा व्यापार कर रहा है, सबसे ज्यादा पैसा कमा रहा है, तो एक दिन आएगा आपको भी पैसा कमाना पड़ेगा, उससे कंपटीशन करोगे, है ना। तो फिर क्या हुआ, पोप की आज्ञा का अनुपालन करने लगे लोग। तो कौन करने लगे, आपको क्या दक्षिणी पूर्वी एशिया में मसालों के बाजार से लाभ उठाने के लिए हॉलैंड के, हॉलैंड मतलब नीदरलैंड की बात हो रही है, हॉलैंड के निवासी डच लोगों ने पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी के बाद कई बार पूर्वी देशों की यात्रा की। जो पूर्वी समुद्री यात्रा है, क्योंकि पहले क्या था, समुद्र में पुर्तगालियों का अधिकार था, और पुर्तगाली क्या करते थे, हमारे अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, कोई भी आता था उससे टैक्स लेते थे, टैक्स दो तो व्यापार कर लो आकर। तो क्या किया, जो डच थे वो इसी बहाने कहां गए, हमारे भारत की ओर आए कि देखते हैं जाकर कैसा कैसा है और यहां पर आकर हमें कितना फायदा मिलेगा। तो ये भी लोग हमारे देश में आए। पांच सौ छियानवे में इन्होंने बहुत बार क्या किया, काफी बार हमारे देश की यात्रा की, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, और आस पड़ोस के देशों की भी इन्होंने यात्रा की थी। हॉलैंड निवासी दक्षिणी पूर्वी एशिया बाजार लाभ उठाते थे, हमने कहां देख लिया, यहां तक समुद्री यात्रा की थी। बात करेंगे इंग्लैंड और हॉलैंड प्रोटेस्टेंट देश के देश थे, और अतः स्पेन और पुर्तगालियों के पक्ष में पोप की आज्ञा के मानने की बाध्य नहीं थे। तो मतलब जो देश थे, इंग्लैंड हो गया, हॉलैंड हो गया, है ना, और बाकी स्पेन हो गया, ये पोप की आज्ञा का पालन मानने के लिए तैयार अब नहीं थे, क्योंकि हद हो गई तो, है ना, कि भाई सिर्फ पुर्तगाली ही व्यापार करेगा और हम व्यापार नहीं कर सकते। तो इसका मतलब क्या हो गई, फिर क्या करने लगे, तो आपको पोप की आज्ञा मानने के लिए बाध्य नहीं थे। तो बात करते हैं, अतः उन्होंने भारत में लाभ, लाभ लाभदायक व्यापार में प्रवेश किया। मतलब भारत में, क्योंकि आपको पता है यहां से काली मिर्च जब ले गया था वास्को डी गामा, है ना, तो कितने गुना लाभ कमाया था, साठ गुना लाभ कमाया था यूरोप में जाकर, है ना। तो ये आप समझ सकते हो। तो उसी प्रकार से ये भी आते हैं। फिर हॉलैंड, पहले हॉलैंड और इंग्लैंड के, पहले हॉलैंड और इंग्लैंड के साहसिक नाविकों ने उत्तर पूर्व और उत्तर पश्चिम दिशा से भारत तथा पूर्व के लिए समुद्री मार्ग की खोज का प्रयास किया। जो पहले की बात हो रही है, क्योंकि जब पोप की आज्ञा का पालन कर रहे थे तो उस समय ये लोग हॉलैंड वाले और इंग्लैंड वाले क्या कर रहे थे, खोज कर रहे थे वहां पर दूसरी रास्तों से जाने की, मगर दूसरे रास्तों की खोज वह नहीं कर पाए थे, ठीक है ना। तो बात करेंगे इनके, लेकिन इन प्रयासों में उनको असफलता मिली थी, वो कोई भी रास्ता नहीं खोज पाए। तो बात करेंगे इससे धीरे धीरे यह विश्वास पक्का हो गया कि भारत पूर्व जाने के लिए कैप ऑफ कौन सा है, कैप ऑफ गुड होप ही एक रास्ता है जो दक्षिण अफ्रीका के नीचे वाले बिंदु पर देखने को मिलेगा, जो हमने पहले देख रखा है, ठीक है ना। अगर पहले से आप पढ़ते हुए आ रहे हो तो बिल्कुल आपको ये याद रहेगा, है ना, बिल्कुल आपको ये याद हो गया होगा, ठीक है ना। चलो, कौन सा था आपको कैप ऑफ Cape of क्या था आपको के कैप ऑफ गुड होप, जिसकी खोज किसने की थी? हेनरी द नेविगेटर ने, ठीक ना। यहां पर लिख लो, जो कैप ऑफ गुड होप है इसकी खोज किसने की थी? हेनरी द नेविगेटर ने। Henry the Henry the navigator, बार बार याद करोगे तो आपको याद रहेगा। हेनरी द नेविगेटर ने किसकी खोज की थी? दक्षिण अफ्रीका में। कहां पर? दक्षिण अफ्रीका के निचली बिंदु पर, दक्षिण अफ्रीका के निचली बिंदु पर खोज की थी। सबसे पहले Cape of Cape of Good Hope पर कौन आया था, इसकी खोज किसने की थी? तो आपको वह की थी हेनरी द नेविगेटर ने। हमने पहले इसके बारे में पूछ रखा है। ये भी क्या था? ये भी एक पुर्तगाली था, ठीक है ना। चलो तो बात करते हैं, एकमात्र मार्ग था, यही एकमात्र मार्ग था भारत को आने के लिए। तो बात करते हैं, मैगलन ने पश्चिमी मार्ग से पूर्वी द्वीप समूह पहुंचने में सफलता प्राप्त की थी। जो मैगलन था, आपको पता है समुद्र की खोज आपसे पूछेगा समुद्र की खोज किसने की थी, है ना, तो आपको मैगलन ने की थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो मैगलन ने पश्चिमी मार्ग से पूर्वी द्वीप समूह पहुंचने में सफलता प्राप्त की थी, लेकिन यह मार्ग व्यापारिक दृष्टि से लाभदायक नहीं था, वहां पर डकैती ज्यादा हो जाती थी। बात करते हैं इसी अवस्था में उन्होंने पोप की आज्ञा को, जिसमें पूर्व का एकाधिकार पुर्तगाल को दे दिया गया था। मैंने कहा ना, जो पहले का एकाधिकार दे रखा था पोप ने, वो किसको? पुर्तगाल को दे रखा था, और वहां पर कोई एंट्री नहीं कर सकता था। मानने से इनकार कर दिया किन्होंने? डच लोगों ने। डच लोग, फ्रांसीसी लोग, इंग्लैंड लोगों ने क्या कर दिया? पोप के अधिकार को मानने से फिर इनकार कर दिया, ठीक है ना, इनकार कर दिया। इसके अलावा डचों और अंग्रेजों के पक्ष में अन्य परिस्थितियां भी थी, मतलब और भी लोग क्या आ गए इनके पक्ष में आ गए, और भी देश और भी कंट्री इनके पक्ष में थी। अब बात करते हैं आगे की ओर, ठीक है ना। अब देखेंगे डचों के पक्ष में परिस्थितियां, डचों के पक्ष में परिस्थितियां कौन कौन सी थी, इनके बारे में यहां पर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। चलें आगे, चलो भी तो स्टार्ट करते हैं यहां से आगे की बात। तो डचों के पक्ष में परिस्थितियां के बारे में बात कर लेते हैं। तो हॉलैंड, जिसे नीदरलैंड भी कहते हैं, ध्यान रखना कि डच व्यापारी कहां से आए थे? आपको के हॉलैंड और नीदरलैंड से डच व्यापारी आए थे। डच कहां के रहने वाले थे? हॉलैंड या फिर नीदरलैंड के। तो आपको इतनी बात याद रखना है। पूछ लेगा आपके एग्जाम में कि डच कहां के निवासी, तो आपको ध्यान रखना है हॉलैंड या नीदरलैंड। तो बात करेंगे डच डच के डच व्यापारी 1580 ईस्वी में पूर्व पुर्तगाली की राजधानी लिस्बन से भारत और पूर्व की वस्तुएं खरीदते थे। कहां से? लिस्बन से। तो हमने ये पहले पढ़ रखा है लिस्बन के बारे में, है ना, जो पुर्तगाल की एक थी राजधानी थी। वहां से क्या करते थे? वहां से ही ये लोग खरीदते थे अपने यहां के लिए, ये लोग वहां ले आते थे और वहां से वो लोग खरीद लिया, वो लोग खरीद लिया करते थे अपने देश के लिए, ठीक है ना। तो आपको 1580 से पूर्व की बात है, तो ये डेट आपको ध्यान रखना है 1580।
1580 से पहले की अगर हम बात करें तो जो पुर्तगाल की राजधानी हुआ करती थी लिस्बन, क्योंकि पुर्तगाल लोग अपना माल लेकर आए जहाज़ से, कहाँ पर? लिस्बन। लिस्बन में लिस्बन क्या था? एक व्यापारिक केंद्र बन गया था बहुत बड़ा, क्योंकि हमारे देश से काली मिर्च, मसाले वगैरह जाते थे, कपड़े वगैरह जाते थे, है ना? और वो कहाँ बिकते थे? वो जाकर लिस्बन में बिकते थे, जो पुर्तगाल की राजधानी हुआ करती थी। और यहाँ पर क्या था? इसका केंद्र था। और बाकी जो यूरोप के देश थे, वो वहाँ से माल उठाते थे फिर। तो बात करते हैं 1580 से पूर्व के पुर्तगाली राजधानी लिस्बन में भारत और भारत तथा पूर्व की वस्तुएँ खरीदते थे, लेकिन इस वर्ष पुर्तगाल पर स्पेन का अधिकार हो जाने से डचों के लिए, क्योंकि पुर्तगाल पर क्या कर लेता है, जो नीचे स्पेन है उसी के बराबर में, क्योंकि पुर्तगाल छोटा देश है, स्पेन बड़ा देश है, तो स्पेन क्या कर लेता है, पुर्तगाल पर अधिकार कर लेता है। उसके बाद क्या होता है ये देखना है। हमने मैप में देखा था कल, कल की क्लास देखी होगी तो आपको पता होगी। बात करते हैं लिस्बन जाना संभव नहीं रहा, मतलब जब स्पेन ने क्या कर लिया, लिस्बन पर अधिकार कर लिया, तो अब तो लिस्बन जा नहीं सकते, है ना। फिर बात करते हैं लिस्बन जाना संभव नहीं रहा, क्योंकि हॉलैंड और स्पेन में क्या चल रही थी उस समय, नीदरलैंड या हॉलैंड की बात करें, वो स्पेन और हॉलैंड की शत्रुता यहाँ पर देखने को मिल रही थी, ठीक है ना। तथा दोनों देशों में युद्ध हो रहा था। डचों ने अब पुर्तगालियों के जहाजों पर उपनिवेशों को लूटने की नीति अपनाई। मतलब जो डच थे उन्होंने कहा ऐसा करो, पुर्तगाली आएँगे लेकर और बीच में रास्ते में क्या कर लेंगे, लूट लिया जाएगा फिर उनका माल, क्योंकि अब हम कहां नहीं जा सकते, अब हम पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन नहीं जा सकते, क्योंकि वह तो स्पेन के कब्जे में आ चुकी है। तो बात करेंगे और उपनिवेशों से लूटने की नीति अपनाई, परिस्थितियाँ इनके अनुकूल हो गई थी, ठीक है ना। चलो तो बात करते हैं अब प्रथम यहाँ पर देखेंगे, प्रथम यहाँ पर क्या परिस्थितियाँ देखने को मिल जाती हैं। तो बात करेंगे प्रथम, डच अच्छे नाविक थे। डच कैसे थे? अच्छे नाविक थे। बात करेंगे उनकी नौसेना कैसी थी? काफी शक्तिशाली थी पुर्तगालियों से। बात करते हैं द्वितीय, 1588 ईस्वी में इंग्लैंड ने स्पेन के विशाल नाविक बड़े आर्मेडा को पराजित कर दिया था। मतलब जो स्पेन, इंग्लैंड ने स्पेन के विशाल नाविक बेड़ा, जिसका नाम क्या हुआ करता था, जिसका नाम आर्मेडा हुआ करता था। तो आपसे पूछ लेगा आर्मेडा किसका किसका विशाल नाविक बेड़ा था, तो आपको ध्यान रखना है स्पेन का विशाल नाविक बेड़ा था। किसका? स्पेन का विशाल नाविक बेड़ा था। कौन सा? आर्मेडा को किसने पराजित कर दिया? इंग्लैंड ने इसको पराजित कर दिया। इससे स्पेन और पुर्तगालियों की समुद्र पर श्रेष्ठता प्राप्त हो गई। इससे क्या हुई? इससे स्पेन और पुर्तगालियों की समुद्र पर श्रेष्ठता समाप्त हो गई, सॉरी श्रेष्ठता समाप्त हो गई, क्योंकि पुर्तगाली को अंडर में कौन आ गया? स्पेन। सॉरी, स्पेन के अंडर में कौन आ गया? पुर्तगाली। अब स्पेन को दिया उन्होंने हरा, तो किसके अंडर पहुँच गई अब? अब इंग्लैंड वालों के हाथ में पहुँच चुकी थी। तो बात करते हैं श्रेष्ठता समाप्त हो चुकी थी किसकी? स्पेन की और पुर्तगालियों की। बात करेंगे अब डच जहाज़ स्वतंत्रता पूर्वक पूर्व में जा सकते थे। अब क्या हुआ? अब तो इंग्लैंड, क्योंकि इंग्लैंड था, डच था, फ्रांसीसी थे, और बात करेंगे और भी थे, इन सभी देशों ने क्या किया, एकजुटता बना रखी थी। उस समय इन दोनों में, इस सभी लोगों में क्या होता, भाईचारा हो गया था कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इकट्ठे होकर किससे लड़ेंगे, स्पेन से लड़ेंगे, ठीक है ना। तो बात करेंगे स्पेन को हरा दिया, फिर उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में अब जज, अब डच जहाज़ जो थे वो स्वतंत्रता पूर्वक पूर्व में आ जा सकते थे। तृतीय डचों ने पुर्तगालियों सेनाओं और प्रशासन से, प्रशासन में भारत तथा पूर्व का, पूर्व का पर्याप्त अनुभव प्राप्त किया। मतलब पूर्व में जो आने का अनुभव था, कैसे आना है, कैसे जाना है, है ना, क्या क्या व्यापार करना है, ये सारे के सारे उनको अनुभव प्राप्त हो चुके थे। बात करेंगे उन्होंने हॉलैंड में पुर्तगाली जो दुर्बत, दुर्बलता, सॉरी, दुर्बलताओं का विवरण प्रस्तुत किया। मतलब उन्होंने हॉलैंड में पुर्तगालियों की जो दुर्बलता है उसके बारे में क्या किया, उनका दुर्बलताओं का विवरण प्रस्तुत किया और परामर्श दिया कि पूर्वी द्वीप समूह में हॉलैंड सरलता से अधिकार कर सकता है। कि अब हमने स्पेन को हरा दिया है, पुर्तगाल को हरा दिया है, अब आप ऐसा करो, अब हम अपना अधिकार वहाँ पर कर सकते हैं पूर्व के समुद्र में। तो इस प्रकार से क्या करते हैं, फिर ये पूर्व की ओर क्या करते हैं, अधिकार जमाना स्टार्ट कर देते हैं। फिर इनका भी यात्रा देखने को मिलेगी अब, है ना। चलो तो बात करेंगे पूर्वी देशों में डच शक्तियों की प्रस्थान। अब पूर्वी देश जो होता है उसमें डच शक्तियों का प्रधान कैसे हुआ, अब आपको मैं ये दिखा रहा हूँ, पहले मैप के अनुसार चलते हैं, थोड़ा सा मैप में चलते हैं कि स्पेन कहाँ पर है और बात करें पुर्तगाल कहाँ पर है, बात करें इंग्लैंड कहाँ पर है, बात करें किसकी, हम पढ़ रहे हैं हॉलैंड कहाँ पर है। तो इसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी होनी चाहिए। चलो तो इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। अब चलते हैं कहाँ पर, अपने मैप की ओर चलते हैं। वन मिनट बस रुकना, ऐसा करो उसमें चलना है, ठीक है ना। चलो यहाँ चलते हैं, मैं रुकता हूं। हाँ तो मैं यहीं पर दिखा दे रहा हूँ, ठीक है ना, यहीं पर आपको मैं थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ मैप के बारे में, ये है कहाँ पर। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप देखिएगा, हल्का देखेंगे, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है कहाँ पर। तो ये हमारा विश्व का क्या है, विश्व का मैप हो जाता है। इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, हम कहाँ पहुँचेंगे, यूरोप के साइड में पहुँचेंगे, अपने भारत के साइड में। अपने भारत के जगह पर हम यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है ना। देखो हर चीज को जब तक समझोगे नहीं तब तक आपको आएगा नहीं, है ना, तब तक आपको क्या होगा, तब तक आपको आएगा नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं।
देखो बात करते हैं अपना भारत कहां पर है, अपना भारत है ये देखो, है ना, अपना भारत कहां पर है, अपना भारत है यहां पर। अब ये बात कहां की कर रहे हैं हम, बात करें देखो यहां पर क्या मिलेगा, ये देखो स्पेन है, स्पेन यहां पर आपको मिलेगा, ये हमने कल देखा था। और ये जरा सा देखो यहां पर ये साइड में है, ये क्या है, ये पुर्तगाल है। तो स्पेन पुर्तगाल पर क्या कर लिया, स्पेन ने अधिकार कर लिया, ठीक है ना। अब आप देखोगे यहां पर आपको देख मिलेगा यूनाइटेड किंगडम, ये क्या है, ये आपको मिलेगा इंग्लैंड। ये क्या मिलेगा आपको, ये मिलेगा आपके लिए इंग्लैंड, ठीक है ना। ये भी आपको ध्यान रखना है, इंग्लैंड कहां पर है, तो इंग्लैंड कहां पर है, यहां पर है। बात करेंगे जो नीदरलैंड की बात कर रहे हैं, नीदरलैंड कहां मिलेगा आपको, नीदरलैंड मिलेगा ये, ये यहां पर क्या मिलेगा, नीदरलैंड, छोटा सा है, यहां पर आपको मिलेगा नीदरलैंड। और इनके बीच क्या आ रहा था, यहां पर बात करें, यहां पर आयरलैंड पड़ेगा इस साइड में, और ये यूनाइटेड किंगडम पड़ेगा इतना जगह है ना, इतना जगह क्या पड़ेगा, यूनाइटेड किंगडम पड़ जाती है यहां पर। तो आपको ध्यान रखना है इंग्लैंड कहां पर है, यहां पर है। बात करें कौन सा हमारा पोलैंड, या फिर बात करें नीदरलैंड कहां पर है, नीदरलैंड हमारा यहां पर देखा है। स्पेन ये है, और बात करें पुर्तगाल ये है। कहां से व्यापार करते थे आपको के पूरब में क्या पड़ेगा हमारा, क्योंकि इस प्रकार से क्या होता है, इधर पूरब होता है, इधर पश्चिम, इधर उत्तर, इधर क्या होता है दक्षिण। तो इसके पूरब में क्या पड़ेगा, हमारा देश पड़ेगा। तो पूरब के देशों की बात यहां पर चल रही थी। कहां से व्यापार करते हैं, तो आपको हमने पहले देखा था, ये इधर से भी करते हैं, और ये लाल सागर से होते हुए भूमध्य सागर की तरफ से भी आते थे। ये हमने कल देखा था, है ना, कल की क्लास पढ़ी है तो आपको समझ में आ जाएगा। तो अब हमने देख लिया सारा के सारा कि पूरब में क्या पड़ेगा, हमारा भारत पड़ेगा। अब चलते हैं अपने क्लास की ओर, ठीक है ना। चलो अब चलते हैं कहां, अपनी क्लास की ओर आ चुके हैं। आपने सारा के सारा देख लिया है ना, आपने क्या कर लिया, सारा के सारा वो देख लिया। अब चलते हैं अपनी क्लास की ओर बढ़ते हैं। चलो ठीक है ना, चलो तो बात करेंगे किसकी, हम बात कर रहे हैं पूर्वी देशों में डच शक्ति की स्थापना। पूरब कहां, देश कहां पड़ेगा हमारा, पूरब की ओर। अब पूर्वी देशों में क्या कर रहा है डच, अपनी शक्ति की यहां पर क्या करेगा, स्थापना करते हुए देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। तो बात करते हैं पंद्रह सौ बानवे ईस्वी से में प्रथम डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। तो मतलब पूछ लेगा आपसे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, तो इसके बारे में ध्यान ध्यान रखना है। पंद्रह सौ बानवे में क्या होती है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है, ठीक है ना। चलो तो बात करते हैं ईस्वी में प्रथम डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। बात करेंगे इसके बाद, इसके बाद कई डच कंपनियों की स्थापना की गई। अंत में पारस्परिक पारस्परिक स्पर्धा से बनते बनने बचने के लिए उन्होंने सब कंपनियों को मिलाकर 1602 ईस्वी में United Dutch India Dutch Dutch East India Company इन्होंने बना दी। अब देखो सभी की ईस्ट इंडिया कंपनी ही रेटेड है। अगर उधर की बात करोगे, अंग्रेजों की बात करें तो कौन सी, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करते हैं लंदन में, है ना। और बात करें यहां पे भी देखो, यहां पर इसका नाम क्या है, पहले पंद्रह की बात करें तो यहाँ पर डच ईस्ट इंडिया कंपनी उन्होंने रख दी। इन्होंने बस नाम रख दिया अगले अपना कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी बन गई, है ना, पंद्रह फिर बात करोगे 1602 की बात करें, जब 1602 आता है तो जितनी छोटी छोटी कंपनियाँ वो लोग बनाते हैं डच वाले, वो सभी इकट्ठी करके एक बड़ी कंपनी बनाते हैं जिसका नाम होता है यूनाइटेड डच। अब क्या कर दिया, यूनाइटेड डच कर दिया। जिस प्रकार से यूनाइटेड डच आपको मिलेगा, उसी प्रकार से यहाँ पर United Dutch East India company की इन्होंने क्या कर दिया, गठन कर दिया, सभी छोटी छोटी कंपनियों को मिलाकर का गठन कर लिया। बात करते हैं प्रारंभ से ही डचों ने भारत की अपेक्षा पूर्वी द्वीप समूह की रुचि की थी, क्योंकि यह क्या करते थे, पूर्वी द्वीपों के बारे में जानते थे कि भाई वहाँ से पुर्तगाली बहुत पैसा कमा रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, तो हमें भी क्या करना चाहिए, उन पर रुचि लाना चाहिए। और देखो आपको किसी को भी रुचि कहाँ होती है, पैसे पर। अगर जब जहाँ से पैसा कमेगा वहाँ पर लोगों की रुचि क्या होती है, ज्यादा हो जाती है। तो बात करेंगे प्रारंभ से ही डचों ने भारत की अपेक्षा पूर्वी द्वीप समूह में रुचि कर ली थी। बात करते हैं इसके कई कारण ये भी थे कि यूरोप में मसालों की मांग बहुत थी, और बात करेंगे पूर्वी द्वीप समूह में मसाले प्रचुर मात्रा में उपलब्ध थे। जो अपने देश हैं, अपना देश में सबसे ज्यादा पूर्वी मसाला मसाला कहां पर, केरल, धुआंधार खेती, और यहीं से उठाया और ले गए कालीकट से। बात करेंगे पूर्वी द्वीप समूह में पुर्तगालियों ने किलेबंदी नहीं की थी। जो पूर्वी समूह द्वीप थे उन पर जो यूरोपीय थे उन्होंने किलेबंदी नहीं की, मतलब किलेबंदी कह सकते हैं। उन्होंने कहां कहां किलेबंदी की थी, जहाँ पर मैन मैन पॉइंट से कि विदेश के लोग जैसे आगे एंट्री करेंगे यहीं पर अपने किले बना लो, वहाँ पर एंट्री की थी। मगर पूर्व के जो स्थानीय द्वीप जो थे उन पर उन्होंने किलेबंदी नहीं की थी। और स्थानीय राजा उनसे अनुष्ट थे। कैसे थे, असंतुष्ट से। स्थानीय राजा जबोरिन हो गए, बीजापुर के कौन हो गए, बीजापुर के हमने देखे थे, है ना। तो ये सारे के सारे क्या थे, बीजापुर का कौन था भाई, याद नहीं आ रहा है मुझे, चलो कोई बात नहीं, फिर देख लेंगे, ठीक है ना। तो बीजापुर का कौन था, मोहम्मद नाम से कोई था, चलो उसका हम फिर देख लेंगे, ठीक है ना। तो बात करेंगे बीजापुर के शासक जो था उनसे क्या थी, ये सभी से इन्होंने दुश्मनी कर रखी थी पुर्तगालियों ने। और बात करते हैं वहाँ की जो औरतें थी, हिंदू मुस्लिम, है ना, इन पर बहुत सारे अत्याचार यहाँ पर हुआ करते थे। तो पुर्तगालियों से हमारा देश का लोग तो वैसे क्या थे, खफा थे। तो बात करते हैं इन्होंने पूर्वी द्वीप समूह पर ध्यान केंद्रित किया। बात करते हैं चूँकि डच और अंग्रेज, इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूर्वी द्वीप समूह पर ही क्या कर दिया, इन्होंने फोकस कर दिया। जब डच और अंग्रेजों की बात कर लें, किसकी बात कर लें, डच और अंग्रेजों की बात कर लें, यहाँ पर प्रोटेस्टेंट थे, क्या थे, प्रोटेस्टेंट, मतलब उनके अपोजिट थे। तो बात करते हैं और पुर्तगालियों के शत्रु थे, अतः दोनों ने मिलकर उनके संघर्ष किया। अब कौन, पुर्तगाली और कौन, डच जो है, पुर्तगाली सॉरी अंग्रेज और डच, कौन, अंग्रेज और डच क्या कर रहे हैं, पुर्तगालियों से संघर्ष करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। दोनों ने मिलकर संघर्ष किया और 1605 ईस्वी में डचों ने डचों ने अंबोइना पर, कहां पर? अंबोइना पर। यह आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है अंबोइना, इसको ध्यान रखना। कब? 1605 की बात है। 1605 पर क्या किया? अंबोइना पर इन्होंने अधिकार कर लिया। तो आपसे पूछेगा कि पहली यहां पर अधिकार किया था इन्होंने, तो इसके बारे में ध्यान रखना। अंबोइना पर अधिकार कब किया था? 1605 में किया था। किन्होंने किया था? तो आपको कहे डचों ने किया था। 1605 पर सबसे पहले अधिकार किया। 1619 में इन्होंने जकार्ता पर अधिकार कर लिया, जो इंडोनेशिया की राजधानी थी, उसे अपनी शक्ति का केंद्र बनाया। कहां पर? जकार्ता और जकार्ता और कहां पर? अंबोई, जकार्ता और अंबोनिया को क्या बनाया? शक्ति का केंद्र बनाया। बात करते हैं उसका नाम क्या रखा गया फिर? उसका नाम रखा गया बटाविया। क्या रखा गया? उसका नाम रखा इन्होंने बटाविया। उसके बाद इन्होंने श्रीलंका, जावा, सुमात्रा जो द्वीप हो जाएंगे तुम्हारे, ठीक है ना। सुमात्रा द्वीप कहां का है? आपको इंडोनेशिया का है। वही बात करें कौन सा? मलाया द्वीप, मलाया प्रायद्वीप पर भी इन्होंने क्या कर लिया? अधिकार कर लिया, ठीक है ना। मलक्का संधि वही हमारी जाएगी इंडोनेशिया मलेशिया के बीच में, जो हमने कल देखी है, ठीक है ना। तो बात करेंगे इसी बीच में डचों और अंग्रेजों ने भारत में भी व्यापार प्रारंभ कर दिया। इसी प्रकार क्या किया? इसी प्रकार डचों और अंग्रेजों ने भी भारत से भी व्यापार प्रारंभ कर दिया, ठीक है ना। चलो तो बात करते कर दिया था। भारत से कपड़ा खरीदकर वे पूर्वी द्वीप समूह में क्या करते थे? बेच देते थे, क्योंकि इनके पास उतना पैसा, पर्याप्त धन के इनके पास उतना नहीं था, क्योंकि पुर्तगाली बहुत समृद्ध हो चुके थे और ये पहली बार हमारे देश में व्यापार करने आए थे। तो ये कम पैसों में कपड़ा खरीदते थे और जो पूर्वी देश होते हैं उनमें ये बेच दिया करते थे। जितना उनसे लाभ हुआ करता था उसके माल क्या करके उससे काली मिर्च वगैरह मसाले खरीदकर अपने यूरोप में ले जाया करते थे। ठीक है भाई, चलो तो बात करेंगे और जो लाभ होता था उसके मसाले खरीदकर यूरोप ले जाते थे, ठीक है ना, उसके मसाले खरीदकर यूरोप ले जाते थे। व्यापारिक प्रतिद्वंद्विता के कारण डचों की अंग्रेजों से भी क्या हो गई? शत्रुता हो गई। अब आप जानते ही हो कि भाई हमने और आपने मित्रता करी थी, आप ज्यादा ले जा रहे हो माल, बराबर माल ले जाओ, है ना। जब कोई ज्यादा जानते हो आपके पास नहीं मिलेगा तो दूसरा बंदा क्या हो जाएगा? खफा हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्या हुई, इनमें शत्रुता देखने को मिल गई व्यापार के अनुसार, है ना। चलो तो बात करते हैं कौन सी, 1623 ईस्वी में अंबोइना से डच गवर्नर ने अनेक अंग्रेजों की हत्या कर दी। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट दुर्घटना थी, यह दुर्घटना आपसे पूछेगा, इस दुर्घटना को याद करना, ठीक है ना। 1623 ईस्वी में, कौन सा? 1623 ईस्वी में, दो तुम वरना मारूंगा, क्या होता है ऐसे याद कर लो, दो तुम, दो तुम वरना मारूंगा, ठीक है ना। तो ऐसे आप इसको याद कर लोगे। दो तुम की बात करेंगे, दो तुम वरना मारूंगा, तो अंबोइना में कहां पर, जहां पर सबसे पहले उन्होंने अधिकार किया था, 1605 की बात करेंगे। अंबोइना में से डच गवर्नर ने अनेक अंग्रेजों की क्या कर दी? हत्या कर दी और बहुत से अंग्रेजों को पूर्वी द्वीप समूह से निकाल दिया। किसने? तो नाम ध्यान रखना, नाम याद है नहीं है? गवर्नर देखा है सीधे, डच गवर्नर। चलो अच्छी बात है, नाम ना दे रखा है तो है ना, मनो भैया भी वो भी याद करना होता। चलो तो बात करते हैं, बहुत से अंग्रेजों को पूर्वी द्वीप समूह से निकाल दिया। इसके बाद अंग्रेजों ने अपना ध्यान भारतीय व्यापार पर केंद्रित कर दिया। अब अंग्रेजों को जब दिक्कत करेगा तो आप जानते ही हो, तो क्या किया, फिर अंग्रेजों ने भी क्या कर दिया, व्यापार स्टार्ट कर दिया। ठीक है भाई, चलो अब बात करते हैं भारत में डच। भारत में डच के बारे में देखेंगे कि भारत में डचों का प्रभुत्व, इन्होंने कहां कहां कोठियां बनाई, इनके बारे में आपको यहां पर देखने को मिलेगा। ठीक है ना, नई हेडिंग कौन सी है, भारत में डच। चलो इसको स्टार्ट करते हैं। हाँ जी स्टार्ट करते हैं अभी। तो बात करेंगे भारत में डचों ने 1605 ईस्वी मसूलीपट्टनम में अपना प्रथम व्यापारिक कोठी बनाई। तो आपको ये ध्यान रखना है, कंपटीशन एग्जाम में पूछा है कि 1605 में कि डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहां लगाई थी, तो आपको ध्यान रखना है मसूलीपट्टनम में। कहां पर, 1605 ईस्वी में इन्होंने क्या लगाई थी, मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री, पहली व्यापारिक कोठी स्थानांतरित की थी। इसके बाद उन्होंने कोरोमंडल तट पर पुलीकट, बंगला में कौन सी, बंगाल में आपको हुगली मिलेगा, तथा बात करें कौन सा, बालासोर में, बालासोर में और पश्चिमी तट पर सूरत में व्यवसाय कोठियां स्थापित की। उन्होंने देश पहली वाली पूछा थी, पहली वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको तो आप लिख सकते हो कि बंगाल में हुगली हो जाएगी, है तुम्हारी कुली पुलीकट हो गई, इधर बालासोर हो गई, और पश्चिमी घाट पर सूरत, सूरत तो आपको फेमस है, सबको पता ही है। तो बात करेंगे इन्होंने देश में भीतरी, देश के भीतर भी अहमदाबाद, आगरा और कासिम बाजार, चिंसुरा, पटना में कोठियां का जो उपशाखाएं होती हैं उनको लगाया था। और बात करते हैं पुर्तगालियों ने उनसे, पुर्तगालियों ने उनसे मालाबार तट तथा मालाबार तट तथा लंका में भी क्या किया, संघर्ष किया, और डचों ने पुर्तगाली शक्ति को समाप्त कर दिया मालाबार के तट पर और लंका में, श्रीलंका की बात करना है। उन्होंने 1641 ईस्वी में मलक्का पर तथा सोलह ईस्वी में त्रिंकोमाली पर भी। और बात करते हैं सोलह में कोलंबो की बात करेंगे, कोलंबो से पुर्तगालियों को निकाल तथा खदाड़ फेंका है ना। चलो इन पर क्या कर लिया, इन पर डचों का अधिकार हो चुका था। अब बात करते हैं कालीकट का शासन जमोरिन पुर्तगालियों से रुष्ट था, क्योंकि कालीकट जो था, कालीकट पर किसका अधिकार था पहले, पहले जमोरिन इसका राजा हुआ करता था। वास्को डी गामा आया था 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे में, 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा भारत आता है तो उसका भव्य स्वागत कौन करता है, यही जमोरिन करता है जो आज परेशान है, है ना, जो आज परेशान है यही जमोरिन करता है। एक जहाज के चक्कर में बस एक जहाज दिया था और ये उसी में फिदा हो गया, है ना। आज देखो इसकी रेड़ मरी पड़ी है। फिर तो बात करेंगे कालीकट का शासन जमोरिन पुर्तगालियों से रुष्ट था, उसने डचों के उसने डचों से सहयोग लिया। इसके फलस्वरूप सोलह सौ बासठ ईस्वी में डचों ने किल्लौर, किसको, डचों ने किल्लौर और किसको, किल्लौर और कालीगढ़ की बात करेंगे, किल्लौर और क्रांगलोर पुर्तगालियों से छीन लिया, ठीक है ना। चलो, क्रांगलोर पुर्तगालियों से छीन लिया। सोलह ईस्वी में कोचीन पर भी अधिकार कर लिया। इन्होंने मालाबार तट के पुर्तगालियों को निकाल दिया। तो आपको ध्यान रखना है, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, सोलह वाली, क्योंकि कोचीन पर अधिकार कब कर रहे हैं? सोलह पर यह अधिकार कर लेते हैं और जमोरिन की क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं। प्रारंभ में ही डचों को मसाले के व्यापार में रुचि थी, इसीलिए उन्होंने मसाला द्वीपपुंजी इंडोनेशिया को अपनी व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र बनाया, ठीक है ना। कौन सा केंद्र बनाया? <coughs> मसाला द्वीपपुंज, ठीक है ना। मसाला द्वीपपुंज इंडोनेशिया में एक जगह है, वहां की बात कर रहा है उन्होंने, क्योंकि मसाले में रुचि थी इनकी, क्योंकि यूरोप वालों के लिए मसाले की जरूरत थी। तो बात करते हैं मसाला द्वीपपुंज को इंडोनेशिया की अपनी व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र बना लिया कि भाई अब मसाले आपको कहां मिलेंगे, हम यहां से ले जाएंगे और अपनी एक जगह कहां मिलेगी आपको, जगह मिलेगी मसाला द्वीपपुंज इंडोनेशिया में जो पड़ेगा वहां पर आपको मसाले मिलेंगे, ठीक है ना। यूरोप वाले वहां से खरीदेंगे। अब अब यूरोप, सॉरी यूरोप वाले नहीं, हाँ यूरोप वाले, अब पुर्तगालियों का जो साम्राज्य खत्म हो चुका है, हमारा स्थापित हो गया है। अब हमने केंद्र कहां बनाया है? केंद्र बनाया है मसाला द्वीपपुंज में, जो इंडोनेशिया में है। वहां से सारे यूरोप वाले क्या करेंगे, अब मसाला खरीदेंगे। तो बात करेंगे इस प्रकार से, है ना, गतिविधियों केंद्र बनाया। काली मिर्च मालाबार तट और श्रीलंका में भी प्राप्त होती थी, लेकिन इन क्षेत्रों पर पुर्तगालियों के अधिकार था। अतः इन्होंने कुछ वर्षों तक प्रतीक्षा की, उसके बाद पुर्तगालियों की नाविक शक्ति को नष्ट नष्ट करना आवश्यक समझा, ठीक है ना, आवश्यक था या फिर समझा। तो बात करते हैं, इसीलिए डचों ने सबसे पहले पुर्तगाली जहाजों पर आक्रमण करने की नीति अपनाई। डचों ने गोवा, मलक्का की समुद्री नाकाबंदी की भी थी, है ना। बात करते हैं डचों ने मलक्का, डचों ने गोवा और मलक्का की समुद्री नाकाबंदी भी की, है ना। तो बात करते हैं यहां पर देख सकते हो। फिर बात करें यहां पर इसके गोवा का पता ही है, मलक्का कहां मिलेगा, इंडोनेशिया मलेशिया के बीच में, ये हमने पढ़ रखा है, ठीक है ना। इनकी नाकाबंदी भी की थी। इसके बाद डचों ने पुर्तगालियों के तटीय केंद्र पर आक्रमण की नीति अपनाई। इस प्रकार पुर्तगाली नाविक शक्ति के साथ उनके व्यापार को भी नष्ट कर दिया गया, ठीक है ना, नीति ने भी अपनाई। तो बात करते हैं कहां तक पहुंच गए थे, शक्ति के साथ उनके व्यापार को भी नष्ट करने की नीति डचों ने अपनाई। इसमें उन्होंने पर्याप्त सफलता प्राप्त हुई, मतलब वहां से पुर्तगालियों को निकाल फेंका। बात करते हैं पूर्वी द्वीप समूह में व्यापार की व्यापार की समस्या के कारण भी डचों को भारतीय व्यापार में रुचि लेने के लिए बाध्य होना पड़ा, ठीक है ना। चलो, क्योंकि भारतीय लोग तो चाह ही रहे थे कि पुर्तगाली यहां से जाएं, है ना, और कोई नया व्यक्ति आए। तो यहां पर क्योंकि पुर्तगाली क्या कर रहे थे, बहुत अत्याचार कर रहे थे भारत वालों पर। तो बात करेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ देखो, भारतीय व्यापार में रुचि लेने के लिए बाध्य होना पड़ा। पूर्वी द्वीप समूह में मसाला उत्पादन को वे नकद धन देने की स्थिति में नहीं थे, उनके पास इतना पैसा नहीं था क्योंकि शुरू नंबर व्यापार कर रहे थे। अतः भारत से वस्त्र और अन्य वस्तुओं को ले जाकर वे उन्हें वस्तुएँ विनिमय के रूप में दे दिया करते थे कि भाई भारत का वस्तु यहाँ से खरीदी, कपड़े वगैरह छोटे माल खरीदे और उसको बेच दिया, जितना लाभ हुआ उसको काली मिर्च वगैरह मसाले लिए और यूरोप को भेज दिया। ऐसे व्यापारी क्या करते थे? कौन? डच। भारत में डचों की शक्तियों का पतन। हम क्या देखें, एक ही वीडियो में पूरा डचों के बारे में देख रहे हैं। अगर ये वीडियो आप देख लोगे तो आप सारा के सारा डच क्वेश्चन सही लगा कर आओगे। तो बात करते हैं, हम देखेंगे भारत में डच शक्तियों का पतन। कौन सा? भारत में डच शक्तियों का पतन। तो बात करते हैं भारत में ही डचों के अंग्रेजों की तीव्र प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा, क्योंकि अंग्रेज और डच कौन आए थे? साथ में आए थे, दोनों पहले दोस्त थे, मगर बाद में क्या होता है, व्यापार के केंद्र के अनुसार ही क्या होता है, व्यापार के अनुसार दोनों में क्या होता है, झगड़े हो जाते हैं, ठीक है ना। तो फिर क्या होता है, फिर आपको डच के बाद अंग्रेज आते हुए देखने को मिलेंगे। तो भारत में ही डचों को अंग्रेजों की तीव्र प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा। प्रतिस्पर्धा मतलब व्यापार के आमने सामने का प्रतिस्पर्धा की बात हो रही है। तो बात करते हैं 1623 ईस्वी में पूर्वी द्वीप समूह में, बात करते हैं कौन सा, अम्बोइना नामक स्थान पर डचों ने अनेक अंग्रेजों की हत्या कर दी। आपको देखा है, हमने पहले देखा था है ना कि अंग्रेजों का जो पुर्तगाल सॉरी डचों का जो गवर्नर होता है वो क्या करता है, अंग्रेजों की निर्मम हत्या कर देता है यहाँ पर, और अंग्रेजों क्या करता है, भगा भी देता है। तो बात करते हैं हत्या कर दी और बहुतों को द्वीप से निकाल दिया था। तो इंग्लैंड में स्टुअर्ट राजा कौन था, इंग्लैंड में स्टुअर्ट राजा इस हत्याकांड का प्रतिशोध लेने के लिए असमर्थ रहे, लेकिन बाद में क्रॉमवेल ने डचों के क्षतिपूर्ति प्राप्त करने के लिए सफलता प्राप्त की। किसने? क्रॉमवेल ने। तो ये दोनों नाम आपको याद रखना है। पहला कौन था? पहला था कौन था? स्टुअर्ट राजा, जो असफल रहा था बदला लेने में। और बात करें कौन सा, क्रॉमवेल जो था वो क्षतिग्रस्त जो पूर्ति हुई थी उसको भाई इन्होंने पूरा किया था, मतलब उनसे बदला लिया था। आगे बात करेंगे डचों ने अधिक, डचों डचों से अधिक जो बात करते हैं, भारत में अंग्रेजों की स्थिति डचों से अधिक शक्तिशाली थी, डचों से अधिक शक्तिशाली थी। अंग्रेजों की कठोर प्रतिस्पर्धा के कारण भारतीय व्यापार में डच सफल नहीं हो सके। तो बात कर रहे हैं यहां पर कि अंग्रेजों की कठोर प्रतिस्पर्धा के कारण भारतीय व्यापार में डच जो थे वो सफल नहीं हो सके। तो बात करते हैं अंग्रेज उनसे अधिक शक्तिशाली थे, अतः संघर्ष में डच परा, डच पराजित हुए। पराजित होगा यहां पर पराजित लिखा है, पराजित हुए। मालाबार तट पर शक्तिशाली राजा।
मात्र मात्रंड वर्मा। कौन था? मालाबार पर शक्तिशाली राजा कौन हुआ करता था? मात्रंड वर्मा। और उसके योग्य पुत्र राम वर्मा के काल में डच अपनी स्थिति मजबूत नहीं कर सके थे। एक तो इनका कारण यह भी था क्योंकि मालाबार के तट पर जो केरल में पड़ता है उस पर अधिकार किसका था? उस पर था शक्तिशाली राजा कौन? मात्रंड वर्मा का। और उसका बेटा कौन था? राम वर्मा यहां पर अधिकार कर रहे थे। अपनी मजबूती यहां पर डच स्थापित नहीं कर पाए। बात करते हैं जब हैदर अली का उत्थान हुआ तो उन्होंने मालाबार तट से हटना पड़ा। जब हैदर अली यहां पर आता है तो फिर क्या होता है? फिर मालाबार से क्या होते हैं? डच हट जाते हैं। 1750 ईस्वी में डुप्ले ने मसूलीपट्टनम पर अधिकार कर लिया। जो डुप्ले कौन है? डुप्ले है फ्रांसीसी, ठीक है ना। डुप्ले कौन है? डुप्ले एक फ्रांसीसी है। फ्रांसीसी आ गया देखो यहां पर 1750 में। 1750 में डुप्ले ने मसूलीपट्टनम पर अधिकार कर लिया। डेट आपको ध्यान रखना 1750। कौन? डुप्ले, कहां का? फ्रांसीस का। बात करते हैं अधिकार कर लिया। 1780 ईस्वी में कोरोमंडल तट, कोरोमंडल तट कहां पड़ेगा? आपको तमिलनाडु में। तो 1780 ईस्वी में कोरोमंडल तट उनके केंद्र नागपट्टनम पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया। अब मसूलीपट्टनम और कहां पर? मसूलीपट्टनम पर किसका हो गया? यहां पर डुप्ले का अधिकार हो चुका था। और बात करेंगे कोरोमंडल तट जो तमिलनाडु पड़ता है, ठीक है ना, उस पर अधिकार किसका हो गया? अंग्रेजों का हो चुका था, ठीक है ना। अगले बढ़ते हैं। प्लासी युद्ध के पश्चात बंगाल में उसकी सत्ता समाप्त हो चुकी थी। प्लासी के बाद जब होता है सत्रह वाला युद्ध, प्लासी का युद्ध नहीं, सत्रह चौसठ बक्सर का हुआ था, तो प्लासी का हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। कब? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में क्या होता है? प्लासी का युद्ध होता है, ठीक है ना, आपको ध्यान रखना है। बात करेंगे प्लासी के युद्ध के पश्चात सत्रह सौ जो पचहत्तर सत्रह सत्तावन में होता है, उसके सत्ता समाप्त हो गई है ना। बंगाल में उनकी सत्ता समाप्त हो गई। नेपाल के युद्ध के समय भारत में अनेक अविश्वास प्रदेश भी इनके हाथों से निकल गए और भारत में डच सत्ता समाप्त हो गई। तो इस प्रकार से इनकी क्या होती है? डच सत्ता समाप्त हो जाती है। कुछ हैदर अली छोड़ लेते हैं, कुछ यहाँ के राजा और कुछ आपके फ्रांस से जो डुप्ले आ जाते हैं सत्तर में। और बात करें अंग्रेज यहाँ पर छीन लेते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं यहाँ पर उनकी सत्ता समाप्त हो जाती है। तो भारत में डचों की असफलता के कारण निम्नलिखित हैं। अब इनकी असफलता के कौन कौन से कारण थे, तो आपको ध्यान रखना है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है ना। चलते हैं फिर आगे की ओर। चलो भाई नीचे की बात कर लेते हैं, हम देखेंगे डचों की असफलता के कारण कौन कौन से। तो पहला असफलता का कारण क्या था ये देखेंगे। तो डच लोग यूरोपीय युद्धों में व्यस्त रहे, क्योंकि डच लोग क्या थे?
जो यूरोप के लोग थे, पुर्तगाली, पुर्तगालियों से युद्ध करते रहे, है ना, उनकी शक्ति को छिन्न भिन्न करते रहे। तब तक क्या हुई, इनके पास पैसा की कमी हो गई। जितना धन ये लेकर आते थे, मतलब जितना पैसा था इनके पास, उनसे लड़ते हुए खत्म हो गया, है ना, लोग भी मारे गए। तो यहाँ पर क्या होता है, वो भी एक इनकी कमजोरी देखने को मिल जाती है। तो बात करते हैं डच लोग यूरोपीय युद्धों में व्यस्त रहे, उनके कारण जन धन के साधनों का यूरोप में व्यय हो रहा, व्यय होता रहा और वे भारत में पर्याप्त ध्यान नहीं दे सके, क्योंकि यूरोपीय से लड़ने में बहुत समय लग गया था इनके लिए, है ना, और काफी धन पैसा बहुत ही बर्बाद इनका हो चुका था। और ये इनके पास इतने पैसे कमी हो गई थी जो कि यहीं का वस्त्र खरीद कर यूरोप में बेचते थे, फिर जो लाभ होता था फिर उससे मसाले खरीद के ले आते थे। तो इतनी इनकी स्थिति हो गई थी। एक इनकी ये भी इसका कारण था पतन का। आगे बात करेंगे यहाँ पर, तो बात करेंगे डचों की कंपनी एक सरकारी कंपनी थी। डचों की कंपनी क्या, कंपनी क्या थी, एक सरकारी कंपनी। और आपको पता है सरकारी कामकाज कैसा होता है, है ना, <laughs> रिश्वत होता है। इसकी बात करेंगे डचों की कंपनी क्या थी, सरकारी कंपनी थी, जिसके कारण उसके कर्मचारियों की स्फूर्ति और क्या था, उत्साह नहीं था, उनमें फुर्ती और उत्साह नहीं था। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर तीसरा कारण देखते हैं। तीसरा कारण क्या था। सारे कारण देखो, आपने अभी कहानी पढ़ी, कहानी पढ़ी तो सब आपको याद होंगे, है ना, सारे बस आपको बस देख देख कर देखना है एक बार, सारे याद हो जाएंगे एक बार में। तो बात करेंगे डच कंपनी के कर्मचारियों का वेतन बहुत कम था, क्योंकि भैया जी इनके पास पैसा क्या था, कम था। जब पैसे की कमी होगी तो क्या होंगे, डच के कर्मचारियों के पास क्या होगा, पैसा भैया कम दे, कम देना पड़ेगा उनके लिए। और बात करते हैं अतः वे व्यक्तिगत व्यापार में अधिक रुचि रखते थे। जो व्यक्तिगत व्यापार मतलब भारत में, भारत में व्यापार कर लिया, है ना, तो इस प्रकार से करते थे और पैसा कमाते थे इस प्रकार से, ठीक है ना। अगले देखेंगे, बात करें डच लोगों की मुख्य रुचि मसालों के व्यापार में थी, सिर्फ मसाला ही खरीदना चाहते थे। और बात करते हैं अतः वे पूर्वी द्वीप समूह पे अधिकार अधिक रुचि लेते थे। जो पूर्वी देश, पूर्वी द्वीप थे उन्हीं पर ही ये क्या करते थे, अधिक रुचि लेते थे। पश्चिम समुद्र ने पूरा छोड़ रखा था। अगली बात करेंगे यहां पर, बात करेंगे यहां पर डचों ने अपनी सैनिक शक्ति पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया था, उससे युद्ध में उनकी स्थिति दुर्बल रही थी। यूरोप वालों ने बहुत ध्यान दिया था, यूरोप वालों ने बहुत ध्यान दिया था, सारी तरफ उन्होंने किले बंदी कर दी थी। मगर जब बहुत देश आते हैं तो समझ सकते हो एक बंदा नहीं लड़ सकता, है ना। तो जब सारे देशों ने इकट्ठा होकर, अंग्रेज आ गए, डच आ गए, फ्रांसीसी आ गए, सब इकट्ठा होकर जब लड़ेंगे, एक बंदे को मारेंगे तो भैया जी क्यों नहीं डरेगा वो ना। तो इस वजह से क्या हुआ, पुर्तगाली यहां पर चले गए फिर। तो आप समझ सकते हो, तो वही हो जाता है कि डचों ने अपनी सैनिक शक्ति जो थी वो नहीं बढ़ाई थी। क्यों नहीं बढ़ाई? क्योंकि अंग्रेज उनका दोस्त था, फ्रांस उसका दोस्त था, उन्हें पता थोड़ी थी कि ये क्या करेंगे, हमसे दुश्मनी कर लेंगे बाद में। मगर इसमें कमी क्या थी, डचों की थी। क्योंकि डचों ने क्या कर दिया, अंग्रेजों को जान से मार दिया, है ना, गवर्नर ने। बस वही कमी थी यहां पर। बात करते हैं इससे युद्ध में उनकी स्थिति कैसी रही, दुर्बल हो गई। ठीक है भाई, चलिए आगे चलते हैं आगे, चलो और देखते हैं। बात करते हैं यहां पर।
यहां कह रहा है डचों का उत्थान का मुख्य कारण उनकी नौसेना थी, उनकी नौसेना मजबूत नहीं थी। बात करते हैं लेकिन फ्रांस और इंग्लैंड के युद्धों में उनकी नौसेना दुर्बल हो गई, है ना। बात करते हैं फ्रांस और इंग्लैंड के युद्ध में उनकी नौसेना कैसे हो गई, दुर्बल हो गई, उतनी हार्ड नहीं थी। तो बात करते हैं इस समय अंग्रेजी नौसेना का उत्थान हुआ। फिर बात करते हैं इसके पूर्व में उनकी स्थिति दुर्बल हो गई, ठीक है ना। बात करते हैं अंग्रेजों के सामने क्या रहे, जो तुम्हारे डच थे, ठीक है ना, वो कैसे रहे, कमजोर रहे। और फिर अंग्रेजों का यहां पर उदय देखने को मिलेगा। अब ईश्वरी प्रसाद क्या कहते हैं, इनको देख लो एक बार, ठीक है ना। ईश्वरी प्रसाद क्या कहते हैं, इनको एक बार देख लो। तो ये कहते हैं भाई यूरोप में अपनी स्थिति खो देना और समुद्र पर अधिकार खो देना, कोई भी जाति या अरब में अपनी प्रभुत्ता स्थापित नहीं रख सकती है। कोई भी सत्ता जो है, कोई भी देश जो है, उस पर इस सत्ता स्थापित नहीं रख सकती जब तक उसकी क्या है, समुद्र में शक्ति नहीं है, ठीक है ना। चलो तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर ईश्वरी प्रसाद इतना ही कहते हैं। तो ईश्वरी प्रसाद नाम आपको याद करना है, इतना तो बनाकर आप लिख ही दोगे, ठीक है ना, इतना मुझे पता है, एक बार जब आपने देख लिया तो। चलते हैं फिर आगे, और भी कुछ बचा इसमें? तो अब मुझे नहीं लग रहा, आप सिर्फ अंग्रेज बचेंगे। हाँ तो अंग्रेज आ गए, तो यहां तक क्या कर दिया हमने, आज खत्म कर दिया, ठीक है ना। तो हमने आज क्या देखा, आज हमने देखा पुर्तगालियों के उदय और पतन के कारण कैसे कैसे भारत में उन्होंने विकास किया, कैसे कैसे उनका पतन हुआ, ठीक है भाई। हमने बहुत ही अच्छे प्रकार से आपको एक्सप्लेन भी किया। मेरा मानना है कि आप लोगों को सभी को समझ में आया होगा। समझ में आया है तो एक बार वीडियो को सभी को शेयर कर दें अपने दोस्तों में, तो कि आपके दोस्त भी क्या करें, अच्छे प्रकार से बीए की तैयारी कर सकें, ठीक है ना। और अगले जाकर क्या करें, कंपटीशन में भी अच्छी प्रकार से भाग लें, ठीक है भाई। चलो तो फ्रेंड्स अगर आप बीए को अच्छे प्रकार पढ़ लेते हो तो हर एक कंपटीशन आपको निकाल दोगे, है ना। हर एक कंपटीशन आपको क्या लगेगी, हलवा लगेगी कि कंपटीशन क्या है, हलवा है। और आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करोगे, इतनी मुझे पता है। तो आप सबसे पहले क्या करो, बीए को ही अच्छी प्रकार से पढ़ लो। आपके पास समय है तो आप अच्छी प्रकार से इसको पढ़ें, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यहीं पर कहेंगे हम। फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।